नमस्कार मैं हरिशंटर यादव ब्रैट फिचर एकेडमी में आप सब का आधी स्वागत करता हूं मैं आज इस वीडियो में देकर आया हूं क्लास नाइन शेप्टर शेकेंड का थर्ड वीडियो में पूरा आपका इंट्रोड़क्शन है और 2.1 एक्सरसाइज में आपका पूरी जो है आपका फर्मूला है 2.2 में 2.3 और 2.4 का थिवरम है जो आप उसको पहले इस वीडियो से देखने से पहले आप खास शेकेंड को आप अच्छी तरह से देख लिजिए तो थर्ड आपको बिल्कुर समझना रहे हैं कोई मुश्कि चिदीच कुछ होते हैं जो हमेसा बचों को कंफ्यूज करता है तो यह 10 आपके जो आइडेंट्री है इस स्थाइज में इसको पहले आपको याद रखना है जैसे x प्लस y का होल स्कार इसकार प्लस 2xy प्लस y स्कार x-y का होल स्कार is equal to x-square minus 2xy plus y-square x-square minus y-square is equal to x plus y, x minus y फ secondary है फzug स्कार है फोर्फ आर्फ हम मिलेगा x plus y plus z का होल स्कार is equal to x-square plus y-square plus 2xy plus 2yz plus 2 zx और next होगा x plus y का होल q x-q plus y-q plus 3x-square y plus 3xy-square और x-y का whole cube x cube minus y cube minus 3 x square y plus 3 x y square इसे प्रकार से formula आप mention किया गया यह book में भी formula है इम formula को थोगा से एक बार memorize कर लेंगे और memorize करने के बार इसको आप solve करेंगे तो बिलकुर समझ में आएगा कोई मुस्किल नहीं है ठीक है? तो मैं इसके बारे मुत्वास आपको एक एक questions को हम लेकर explain करना चाहता हूं कि किस प्रकार से हम इस question को solve करेंगे माले कोई भी functions है उसको हम इस formula में कैसे पूर करेंगे जिसके माल लिजिए कि आपका 2 x plus 3 y है इसका whole square के form में इसको convert करना है तो save to save इसी तरह का form में आप पन्वर्ट करना है कैसे करेंगे? एक स्क्वाइल एक के अस्थान पर किया 2 x है तो हम लिख सकते हैं 2 x का whole square plus 2 into x के अस्थान पर 2 x y के अस्थान पर 3 y plus 3 y का whole square y के स्क्वाइल के अस्थान पर है सिधा इसकी value को put कर दीजी तो 4 x square plus 2 2 जा 4 3 जा 12 x y plus 9 y square आप आपका value निकार गे explain कैसे इसी फर्मूले में इसको क्या करते है फड़ा देते हैं तो 2 x square plus 2 into 2 x plus 3 y 2 3 जा 6 2 जा 12 x y 3 k square 9 y k square 9 इसको निकार से आप इस फर्मूले को आप अराम से बना सकते हैं कोई दीकत नहीं इस फर्मूले को सबसे ज़्यादा आप questions आता है हमेशा कि find the x square minus 25 डिवेलिन को अगर इस टाइप में questions अगर है x square minus 25 है हम इसको कैसे factors करेंगे यहां से धिया रखेंगा हम यह तिसरा फर्मूला जो है x square minus y square को इसी फर्मूला में तन बढ़ कर सकते हैं x square minus 5 square का सकते हैं ठीक है अब value क्या मिलेगी आपकी x plus y x plus 5 first bracket और x minus 5 second ठीक है वैसे ही एक x plus 10 और x plus 5 है इसका हम कैसे बनाएंगे पूलना में तो यहां पर आपके एक फर्मूला लगा हुए x plus x plus b is equal to x square plus a plus b x तो a क्या सांपर 10 है हम लिख सकते हैं x square plus 10 into 10 plus 5 x plus 10 into 5 यह हुआ है x plus x square plus a plus b 10 plus 5 x square plus 15 x plus 10 5 जा 15 आपका एंसर बन जाएंगे सिंपल से चीज़ है अगर यह फर्मूला इडेंटिटी अगर अच्छी तरह से आपको याद है तो यहां पर आपको पोड़ी दिकत नहीं होगा ठीक है यह तो सिंपल सिंपल से questions है और मैं आप फर्मूला से exercise की तरह से question जो सबसे important question है किस type of questions आते है आपके exam में वो मैं आपको mention करने जा रहा हूँ exercise 2.5 exercise 2.5 का first question मैं explain करने जा रहा हूँ first question given है x plus 4 x plus 10 अब इस question को हमें जो बनाना है तो एक से factize करके बनाएंगे और पुलना में उसको कैसे बन जाएगा ठीक है तो सिधा आपको फर्मूला question से लगने के बात पहले आपको find करने कौन से formula यहाँ पर use किया जा गया सबसे पहले आपको देखना है question में क्या दिया गया है क्या पूछा गया है उसके लिए आपको कौन सा formula अपलाई करना है तो अब यहाँ पर यह देखने से आपको पता चलेगा और फिर x बार है x रख दिया प्लस a इंटू b means 4 इंटू 10 अब multiply कर दिजे x square प्लस 14 x ब्लस 10 फोर जा 14 बंगी आप एक्स है ठीके तो अगर identity आपको अच्छी तरह से याद है तो फिर इन question में कोई problems नहीं होगा ठीके तो पहले कोशिस किजे फर्मूले को अच्छी तरह से याद कर लें फर्मूले याद करने के बाद अगर मेरे इक वीडियो को आप देखेंगे तो आपको सबसे ज़्यादा benefit होगा अब exercise का 2.2 इन question मैं आपको mention करने जा रहा हूँ दिया है 103 into first part 103 into 107 107 अब इसको अभी हमें direct multiply करतेंगे तो भी answer आगया लेकि नमबर आपको नहीं मिलना है लिखा रहेगा using identities अगर identity की यूज करके आपको solve करना है तो 100 को हम क्या लिख सकते है 103 को लिख सकते है 100 plus 3 और 107 को लिख सकते है 100 plus 7 अब सिधा रहा पर्मुला लगा सकते है यही वाद पर्मुला लाता X plus के point आगया हम लिख सकते है 100 के square plus 3 plus 7 into 100 plus 3 into 7 तो 100 के square करेंगे तो 10,000 होगा plus 10 into 100 plus 21 10,000 plus 1000 plus 21 अब इनको प्लस कर दिजिए 10,000 नीचे लिख दिजिए 1000 उसके नीचे लिख दिजिए 21 1, 2, 0, 1, 2 0, 1, 2 0, 1 आएगा ठीक है अब रांस हम इसको लिख सकते हैं क्या होगा 1, 1, 0, 2, 1 इसी प्रकार से हम इसके बहुत सारे question तो आई इसी तरह के दिए गया है अब इसको solve करेंगे solve करके आब इसको आप आई अंतर लेंगे ठीक है तो इससी size में ज़्यादा एक question सबसे important है मैं आपको explain करने जा रहा हूँ question number 6 question number 6 question number 6 है कि 2x plus 1 का whole q first part है 2x plus 1 का whole q और यहाँ हो whole q का formula हमारे पास है x plus y का whole q का formula है उसके अस्तान पर लिक सकते है 2x का whole q plus y का q means 1 का q plus 3 into 2x का square into 1 plus 3 into 2x into 1 का square formula सीधा पूर्ट कर लिए तो 2 के q x x cube हो जाएगा plus 1 हो जाएगा plus 2 to 4 3 जा 12 हो जाएगा 12 x square plus 6 x हो जाएगा अब इसको जो है decreasing order ने रेंज का लिजी x cube plus 12 x square plus 6 x plus 1 होगा इस तरह से आप formula में put करते जाएगे आपका formula बनता जाएगा कोई मुश्किल नहीं है अगर इस question को आप अगर practice करेंगे ढंग से तो भी कोई principle नहीं होगा अराम से आप कर सकते हैं इसके लिए एक question सबसे important है जो हमेशा चार नमर का आता है मैं इस question को solve करने जा रहा हूँ की फैक्राइज question number 11 question number 11 है फैक्राइज करना है 27x cube 27x cube plus y cube plus z cube y cube plus z cube minus 9xy minus 9xy ठीक्राइज इसके लिए मैं आपको पेड़े जो है ये फर्मूला को रख कर देता हूँ आप देखिए इस पहुंट ऐसे फैलाईगे इसको आपने फर्मूला है आपके पास x cube plus y cube plus z cube minus 3xy को फोर में करबर्ट कर लेंगे तो 3x का whole cube plus y cube plus z cube minus 3 into 3x into 3x y z x into y into z होगा और ये पुरी आपको फर्मूले में आगे देखिए x cube plus y cube plus z cube minus 3xy z तो इसका जो पर्मूला है फर्स्ट प्रेकेट में x plus y plus z है तो यहाँ लिखेंगे 3x plus y plus z फर्स्ट प्रेकेट हो जाएगा सेकेंड रिखेट हो जाएगा 3x का whole square plus y square plus z square minus xy minus 3xy minus y z minus 3x z ये बस फर्मूले फर्स्ट पर्स्ट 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 जाएगा अब एक कोशन से और आता है कि अगर इसकी value 0 हो जाएगी तो इसकी value क्या होगी अब एक भी type questions है if x plus y plus z is equal to 0 question number 13 है if x plus y plus z is equal to 0 to find the value of xq plus y, prove that, to show that xq plus y q plus z q to show that to show that x q plus y q plus z q might is equal to 3 x y यह आपको prove करना है तो prove करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा ध्यान दिजिए कि सबसे पहले हमें फर्मूला दिखना पड़ेगा कि x q plus y q plus z q minus 3 x y z is equal to is equal to जो फर्मूला है उस फर्मूले मा पूट कर दिजिए is equal to x plus y plus z first bracket में x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x यह question से आपको यह इसके बराबर होगा ठीक है तो आप क्या करें इसकी value 0 दिया हुआ है तो हम लीख सकते हैं कि x q plus y q plus z q minus 3 x y z इसके आपको हम 0 दिख दिया x q plus y q plus z q minus 3 x y z is equal to 0 इंटू यह पूरी बाइलो दिख दिजिए plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x तो x q plus y q plus z q minus 3 x y z इसके पूरी की पूरी value दिरू हो जाएगी तो हम लीख सकते है x q plus y q plus z q minus 3 x y z हो जाएगी इस प्रकार से जो रहा हम आप question को अनारम से solve कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है ठीक है इसी प्रकार से बहुत सारे questions हैं आपको जो आपको solve करने के लाइक है उसको solve कर सकते हैं एक questions और है जो बहुत important है मैं उसको बारे में फिर explain कर देता हूँ उसके बार वीडियो आपको complete हो जाएगी chapter complete हो जाएगा 9th class का second chapter 14 question जो दिया 14 question है आपको simplify करना है questions है minus 12 का whole q plus 7 के q plus 5 के q इसको जो है आपको find करना है बहुत important कोच्चा है देखने में छोटा है निकिन जादा आता है तिन नमबर का कोच्चा है इसको हमें करना पढ़ेगा ले x is equal to minus 12 y is equal to 7 or z is equal to 5 तो हमें पाइगे x plus y plus z time करना x plus y plus z is equal to minus 12 plus 7 plus 5 x plus y plus z is equal to minus 12 plus 12 x plus y plus z is equal to 0 हो जाएगा और 0 का भी फर्मूला जो आपको दिया गया है कि if x plus y plus z is equal to 0 तो find the value of x q plus y q plus z q वही चीज़ यहाँ पर है तो दियाफोर कि x q plus y q plus z q is equal to 3 x y j और x की value पूट करना जीए 12 के होन q plus 7 के q plus 5 के q की value क्या होगी बस सिधा multiply करना जीए 3 x minus 12 x 7 x 5 तो minus 12 का q plus 7 का q plus 5 के q इसको multiply कर दीए तो कितना हो जाएगा 5 से रेंजा 45 45 में हम 3 से multiply कर लेते हैं 3 5 जा 15 3 3 जा 9 1 10 after that 12 से multiply कर लिजे 2 5 जा 10 2 0 0 1 2 1 जा 2 1 5 1 0 1 0 minus 1 2 6 0 तो इसको डायेक्ट मटिप्लाई करना हैं कि तू भी असवर आ जाये लेकिर आपको का जाएगा कि इसको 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 सॉल करेंगे तो अब हमारा आइसर परफेक्ट होगा ठीक है अब इस परकार से हमारा जो है चेप्लर यह फूरा पूरा कम्प्रीट होता है मुझे अबीद है कि आपको अच्छी तरस समझ में आ गया होगा फिर भी अगर कोई डाउट होगा तिस वीडियो को बार बार देखिए सबसे मॉस्ट इंपॉर्टेंट है आप बुक के फर्मूले को याद कर लेजिए एक बार फर्मूले को अच्छी तरस से याद कर लेंगे फिर देखने के वीडियो बहुत आपके लिए लब धायक होगा आपके लिए बहुत एश्पूर होगा धारक के और उसको किजिए मेह मेहनत ही मेरा मेहनत है हम मेहनत कर रहा है तो मुझ आप भी मेरे साथ-साथ मेहनत कर दिये तो आपको ज्यादा वेड़ीट होगा ठीक है फिर अगली वीडियो में नए टाफी के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैवारत